हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनुपम श्रीवास्तव और आज आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन शेयर करने के लिए आई हूं। इस डिज़ाइन को डालने के लिए जो हम फंदे डालेंगे वो फाइव के मल्टीपल्स में डालेंगे और फोर फंदे अधिक डालेंगे। ये डिज़ाइन मैं एक बार बना चुकी हूँ। ये डिज़ाइन टेन रोज़ में कंप्लीट होती है। अब हम डिज़ाइन शुरू कर रहे हैं। डिज़ाइन की फ़र्स्ट रो जो कि राइट साइड से है, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे और इसके बाद ऊन को आगे करके सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बिन लेंगे। फ़र्स्ट रो हमारी उल्टे फंदों से बिनी जाएगी जो कि राइट साइड में है। पूरी रो हमें उल्टे फंदों से ही बनाना है। अब हम डिज़ाइन की सेकंड रो पर हैं जो कि रॉन्ग साइड से है। इस रो में पहला फंदा हम स्लिप करेंगे और इसके बाद सारे फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे। इस रो के सारे फंदे सीधे बुने जाएंगे। ये हमारी सेकंड रो है और रॉन्ग साइड से है। पूरी रो हमें सीधे फंदों से ही बनानी है। अब हम डिज़ाइन की थर्ड रो पर हैं जो कि राइट साइड से है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, उनको आगे करेंगे और दो फंदे हम उल्टे बिन लेंगे। ये हमारी थर्ड रो है और राइट साइड से है। उन पीछे करेंगे, तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। ये पांच फंदों में डिजाइन पड़ेगी। फिर दो फंदे हम उल्टे बिनेंगे, फिर तीन फंदे हम, ये एक बिना हमने उल्टा, ये एक उल्टा बिना और ये दूसरा उल्टा बिना, दो फंदे उल्टे बिनेंगे, फिर तीन फंदे सीधे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, दो फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे। लास्ट के दो फंदे फिर उल्टे होंगे और एक फंदा और होगा जो कि उल्टा बिना जाएगा। ये इस तरह से पूरी रो बुनी जाएगी। अब हम डिजाइन की फोर्थ रो पर हैं जो कि रॉन्ग साइड से है। इस रो में पहला फंदा स्लिप करेंगे। जो फंदे हमने आगे से उल्टे बिने थे वो दोनों फंदे सीधे बिने जाएंगे और जो फंदे हमने उल्टे बिने थे वो जो सीधे बिने थे वो उल्टे बिने जाएंगे। ये तीन फंदे हमने सीधे बिने थे आगे से, वो उल्टे बिनेंगे और दो फंदे हमने उल्टे बिने थे वो हम सीधे बिनेंगे। इस तरह से हमें पूरी रो तीन उल्टे दो सीधे, तीन उल्टे दो सीधे, इस तरह से बनानी है। ये हमारी फोर्थ रो है और ये रॉन्ग साइड से है। हम डिजाइन की फिफ्थ रो पर हैं जो कि राइट साइड से है। वो उसी तरह से बनाई जाएगी जैसे कि हमने थर्ड रो बनाई थी। पहला फंदा स्लिप करेंगे, इसके बाद के दो फंदे उल्टे बिनेंगे और इसके बाद तीन फंदे सीधे बिनेंगे। ये रो हमें इस तरह से बनानी है, दो फंदे उल्टे तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे तीन फंदे सीधे। इसी तरह से पूरी रो हमें बनानी है। पूरी रो में हमें दो फंदे उल्टे बनाने हैं और तीन फंदे सीधे बनाने हैं। लास्ट के तीन फंदे हमारे उल्टे बनेंगे।
अब हम डिज़ाइन की सिक्स रो पर हैं, जो कि रॉन्ग साइड से है। ये फोर्थ रो की तरह बनेगी। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे और इसके बाद दो फंदे हम सीधे बिनेंगे। वो हमें सीधे दिखाई दे रहे हैं, वो सीधे बिने जाएँगे। उसके बाद के तीन फंदे हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं, वो उल्टे बिने जाएँगे। ये फंदे आगे से जो तीन हम उल्टे बिन रहे हैं, ये आगे से सीधे बिने गए हैं और जो ये दो हम सीधे बिन रहे हैं, वो आगे से उल्टे बिने हुए हैं। इसी तरह से हमें बनाना है तीन फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। लास्ट में तीन फंदे सीधे बनेंगे। हम डिजाइन की सेवेंथ रो पर हैं, जो कि राइट साइड से है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, दो फंदे आगे करेंगे। ये डिजाइन की मुख्य रो है, इसी रो से हमें डिजाइन बनानी है, इसलिए इस रो को बहुत ध्यान से देखिएगा। उनको हम पीछे करेंगे। अब ये जो तीन फंदे हैं, इनमें बीचों बीच का जो फंदा है, इस इस फंदे में जो नीचे सबसे नीचे वाला होल है, ये चौथा, इस वाले होल में हम सिलाई डालेंगे। इस तरह से एक लूप बनाएंगे। ये लूप हमने बना लिया है। इस लूप के बाद दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो फंदे सीधे बुनने के बाद फिर इसी लूप में हम सिलाई डाल करके एक फंदा सीधा बन, ये एक लूप और बना लेंगे और उसके बाद ये सीधा वाला फंदा बिन लेंगे। इस तरह से हम दो फंदे बढ़ा लेंगे। तीन फंदे थे, यहाँ हमारे पांच फंदे हो गए हैं। फिर हम ऊन आगे करेंगे और दो फंदे उल्टे बिन लेंगे। फिर इसी तरह से हम बनाएंगे, ऊन पीछे करेंगे। ये तीन फंदे हैं, तीन फंदे में जो बीचों बीच का फंदा है, इसमें जो ये चौथा होल है, यहाँ पर हम सिलाई डालेंगे, एक लूप बनाएंगे थोड़ा ढीला, दो फंदे सीधे बुनेंगे। फिर इसी होल में सिलाई डाल करके एक फंदा फिर से एक लूप और बना लेंगे और इसके बाद का तीसरा फंदा सीधा बुन लेंगे और इसके बाद के तीनों फंदे हम उल्टे बिन लेंगे। दो फंदे उल्टे बिनते हैं, लास्ट में तीन फंदे उल्टे बिनते हैं। इस तरह से हम पूरी रो बना लेंगे। अब हम डिजाइन की एट्थ रो पर हैं। इस रो में पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, दो फंदे में सीधे दिखाई दे रहे हैं, दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे, इस तरह से बुन लेंगे। फिर ये एक फंदा हमें उल्टा दिखाई दे रहा है, ऊन आगे करके एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। दो फंदे सीधे बिने हैं मैंने, एक फंदा उल्टा बिना है। ये लूप है, इसको ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। इसके बाद दो फंदे हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं, इन दोनों फंदों को उल्टा बिन लेंगे। फिर एक लूप दिखाई दे रहा है, एक लूप बिन लेंगे। इस तरह से हम बिनेंगे, ऊन पीछे करेंगे। ये देखिए, ये मैंने दो फंदे सीधे बिने, एक फंदा स्लिप किया था, दो फंदे सीधे बिने, फिर दो फंद, एक फंदा हमने उल्टा बिना, एक लूप उतार लिया है, फिर दो फंदे उल्टे बिने हैं और फिर एक लूप उतार लिया है। अब हम दो फंदे फिर उसी तरह से सीधे बिनेंगे, दो फंदे सीधे बिनेंगे, एक फंदा उल्टा बिनेंगे। ये लूप जो है इसको स्लिप कर लेंगे, पहले ऊन आगे, ये पहले ऊन आगे हम कर लेंगे, ये लूप को स्लिप कर लेंगे। इसके बाद ये दो फंदे हम उल्टे बिनेंगे।
फिर जो हमारा स्लिप किया हुआ लूप है उसको स्लिप कर लेंगे। ऊन पीछे करके दो फंदे ये उल्टे, ये सीधे बिनेंगे और उसके बाद वाला लास्ट फंदा भी सीधा पर बिन लेंगे। इसी तरह से हमें पूरी रो बनानी है। ये हमारी एट्थ रो थी जो कि रॉन्ग साइड से बिनी गई थी। इसमें पहला फंदा स्लिप किया, दो फंदे सीधे बिने, एक फंदा उल्टा बिना, एक लूप स्लिप किया, दो फंदे उल्टे बिने, एक लूप स्लिप किया। इसके बाद फिर इसी तरह से रिपीट करना है। अब हम डिजाइन की नाइन्थ रो पर हैं। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, दो फंदे हम उल्टे बिनेंगे, जो हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं ये उल्टे ही बिने जाएंगे। ऊन पीछे करेंगे, ये जो लूप है इसको हम इस तरह से पलट लेंगे और ये लूप और इसके बाद वाला फंदा, क्योंकि दो फंदे हमारे पास ज़्यादा हैं इसलिए ये लूप और इसके बाद वाला फंदा दोनों का एक फंदा सीधा बुन लेंगे इस तरह से। इसके बाद ये बीचों बीच का एक फंदा बचा, तीन फंदे थे, दो का एक ये कर लिया है, दो का एक इधर करना है, तीसरा फंदा ये है। तीन फंदे थे और तीन ही फंदे रह जाएंगे। पहले हमारे पांच फंदे हो गए थे। अब ये जो एक फंदा है इस पे हमें एक फंदे से सात फंदे बनाने हैं। एक फंदा ले लेंगे, एक बार ऊन लपेटेंगे सिलाई पे, फिर एक फंदा लेंगे ये इस तरह से, फिर सिलाई से एक बार सिलाई पे ऊन लपेटेंगे, फिर एक बार ये फंदा लेंगे, सिलाई पे ऊन लपेटेंगे और फिर एक बार फंदा लेंगे। इस बार चार बार हम बिनेंगे और तीन बार फंदे सिलाई पे लपेट के लेंगे। इस तरह से हमारे एक फंदे से सात फंदे बन जाएंगे। फिर ये जो दो फंदे हैं, ये लूप है और ये फंदा है, इन दोनों को हम पीछे से इस तरह से दो का एक बना देंगे। ये इस तरह से पत्तियां दो बन जाएंगी और बीच में ये कली बन जाएगी। ऊन आगे करेंगे। इसी तरह से हमें डिजाइन बनानी है। दो फंदे उल्टे बिनने हैं, एक फंदा ये दो का एक इधर किया है, एक फंदे से सात फंदे बनाए हैं और दो फंदे का एक इधर किया है। ये दोनों फंदे जो हैं हमने जैसे केबल बनाते हैं उस तरह से बनाया है। इसके बाद फिर उसी तरह से बनाएंगे हम, दो फंदे उल्टे बनाएंगे और ऊन पीछे करेंगे। ये दो फंदा है इसको यूँ पलट लेंगे इस तरह से और दो फंदों का एक पीछे से सीधा बुन देंगे। इसके बाद ये जो बीचों बीच का फंदा है इस एक फंदे से हम सात फंदे बनाएंगे। इस तरह से एक फंदा बनाएंगे, एक बार ऊन लपेटेंगे सिलाई पे, फिर एक फंदा बनाएंगे, फिर एक बार सिलाई पे ऊन लपेटेंगे। ये एक फंदा बना लिया, तीन फंदे हो गए, सिलाई पे ऊन लपेटा, चौथा फंदा हो गया, फिर एक फंदा बिन लिया, पांचवा फंदा हो गया, सिलाई पे ऊन लपेटा, छठा फंदा हो गया और ये सातवां फंदा बिन के बना लिया। सात फंदे हमें बनाने हैं। इसके बाद ये दोनों फंदे पीछे से दो का एक कर लिए जाएँगे। ये इस तरह से ये कली ऐसी बन जाएगी और इसमें दो पत्तियाँ और एक कली बन जाएगी। फिर ऊन आगे करके दो फंदे उल्टे और लास्ट में हमारे यहाँ तीन फंदे बने बचे हुए हैं, इन तीनों फंदों को हम उल्टा बिन लेंगे। इसी तरह से हमें पूरी रो बनानी है। ये डिज़ाइन की लास्ट रो है, जो कि टेंथ रो है और रॉन्ग साइड से है। पहला फंदा हम स्लिप करेंगे और दो फंदे हमें सीधे दिखाई दे रहे हैं। इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। इसके बाद ऊन आगे करेंगे, एक फंदा हमें उल्टा दिखाई दे रहा है, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। तीन फंदों में एक फंदा उल्टा इधर बनाया था, एक फंदा इस साइड में बनाया था और एक फंदे से सात फंदे बनाए थे। अब ये जो सात फंदे हमने एक फंदे से बनाए, इन सातों फंदों को बहुत ही आराम से, बड़ी केयरफुली इनको सात फंदों से एक फंदा बनाएँगे। एक फंदा बनाने के लिए आप दो बार लपेट करके अगर ऊन लेंगी तो आसानी से आपका फंदा बन जाएगा। ये सात फंदों से एक फंदा बना लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बनेंगे। इस तरह से तीन फंदे हमारे उल्टे बिन गए और दो फंदे पहले हमने सीधे बुने, एक फंदा हमने स्लिप किया था। फिर ऊन पीछे करेंगे और इसी तरह से दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। हर बार रो में हमें दो फंदे सीधे बुनने हैं और तीन फंदों में एक फंदा ये उल्टा बुनना है। ये सात फंदे हैं, इन सात फंदों को बहुत केयरफुली सात फंदों से एक फंदा बनाना है, ये कि कोई फंदा गिरने ना पाए। इनको दो बार अगर हम सिलाई पे ऊन लपेट करके लेंगे तो बहुत आसानी से ये फंदा ये बन जाएगा। फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे तो तीन फंदे तो उससे हमारे तीन फंदे बन गए हैं और फिर उन पीछे करके तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे, जिसमें दो फंदे सीधे बुनने वाले हैं और एक फंदा हमारा लूप वाला है। तीनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह से हमारी रो कंप्लीट हो जाएगी। एक बार डिज़ाइन हम बुन चुके थे और दूसरी बार टेन रो बना करके मैंने डिज़ाइन कंप्लीट कर ली है। बहुत ही सरल डिज़ाइन है, देखने में भी बहुत खूबसूरत है और इसे आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। ये बनाने में इतनी आसान है कि इसे बिगनर्स भी आसानी से बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ, जिससे कि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले मिल सकें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, आपको मुझ मेरा डिज़ाइन को बताने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और अपने साथियों के साथ शेयर करें। थैंक्स।